नमस्कार दोस्तों, मैं vinay singh आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल मनी मैटर्स में। ये जो आपके सामने चार्ट दिख रहा है, इस चार्ट को देखने के बाद शायद काफ़ी लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि ये चार्ट किस कंपनी का है। जी हाँ, ये वही कंपनी है जिसके चेयरमैन naresh goyal थे और उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। अब इस्तीफ़ा क्यों दिया है ये तो सबको पता है। आखिर क्या हुआ jet airways के साथ में, क्यों ये कंपनी डूबी और आज इसका मार्केट में कितना परसेंट डूबा, ये सब इस वीडियो में आपको कवर करने की कोशिश करूंगा। आशा करता हूं कि आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे होंगे और अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर इससे पहले आप मेरे चैनल पर नहीं आए हैं और नए आए हैं तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर करना तो बनता ही है। ठीक है, तो देखिए ये है जेट एयर airways का, जो कि आज seventy seven rupees ninety five पैसे लगभग बत्तीस परसेंट टूट के बंद हुआ है। और अब जब ये खुला था तब इसमें सीधा अपर सर्किट लगा, लोअर सर्किट लगा था दस परसेंट का और दो सौ सोलह पे खुला था। उसके बाद जब ये सर्किट हटा है तो ये तुरंत डाउन मार के twenty three twenty five percent dip मारने के बाद लास्ट बंद होते होते बत्तीस परसेंट गिर गया। तो शुरू करते हैं इसकी कहानी की क्या हुआ था। jet airways जो कि भारत की पहली सबसे बड़ी और प्राइवेट विमान सेवा थी, इसके जो चेयरमैन हैं naresh goyal, उनकी कहानी भी कम दिलचस्प नहीं है। आपको सबसे पहले यही बताते हैं कि उन्होंने कैसे इस कंपनी का नाम एयर jet airways रखा। एक्चुअली naresh goyal एक बहुत ही गरीब परिवार के थे, मतलब मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। इन्होंने अपनी पढ़ाई ख़त्म करने के बाद दिल्ली में एक ऑफिस खोला जहाँ पे इन्होंने अपनी ट्रैवल एजेंसी शुरू कर दी। और इस ट्रैवल एजेंसी में आपको बताता हूँ, इन्होंने इसका नाम रखा था jet airways. और लोग जो है इनको काफ़ी मतलब इस चीज़ से के लिए चिढ़ाते भी थे कि इस कंपनी का नाम ऐसा रखा है जैसे कि ये कोई विमान कंपनी हो। तो इन्होंने इसी टाइम पे इन्होंने अपने दिमाग में इनके घर कर गया था कि नहीं, मुझे कुछ भी हो एक एयर कंपनी खोलनी है। तो आपको बता देता हूँ, तो इन्होंने करा क्या कि इन्होंने अपनी जिनके कई दोस्त थे जो एयर कंपनियों में काम करते थे, तो वहाँ से इन्होंने पूरी नॉलेज लेना शुरू कर दिया। और शुरू करने के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में लगभग ये अपनी जो है सर्विस शुरू की थी उन्नीस सौ तिहत्तर में, उसके करीबन पंद्रह से बीस साल, बीस पच्चीस, पंद्रह बीस साल बाद इन्होंने एक कंपनी खोली और एक एयरबस ली, जो jet airways के नाम से ही इन्होंने अपने उस airways का शुरू किया। और उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्होंने अपनी शुरुआत कर दी एयर बिजनेस में और ये ट्रैवल के क्षेत्र में। इन्होंने उस टाइम पे एक साल के अंदर इन चार एयरक्राफ्ट खरीद लिए थे। और चार एयरक्राफ्ट खरीदने के बाद ये अपने जो इनका मॉडल था और इनका जो सर्विस थी, उन्होंने बहुत ही अच्छा इन्होंने इजाफा किया, बहुत सुंदर इनकी सर्विस थी। जिन लोगों ने jet airways में सफ़र किया है, वो लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि इनकी सर्विस अभी इस टाइम पे बहुत अच्छी है, बहुत क्वालिटी सर्विस ये प्रोवाइड करते हैं। एक्चुअली हुआ क्या है कि इन्होंने एक 2007 में इंटरनेशनल फ़्लाइट उड़ाने के लिए सहारा एयर जो बस थी, उसको इन्होंने ख़रीद लिया था, सहारा एयर कंपनी को ख़रीद लिया था। और मात्र इन्होंने, इन्हें ये कंपनी मिल गई थी चौदह सौ पचास करोड़ में। और मैं बताता हूँ, यहीं से ये जो था, एक तरीके से इनका गलत डिसीज़न था और जो गोयल साहब भी मानते हैं कि यही इनकी ज़िंदगी का सबसे गलत डिसीज़न था और इसी वजह से इनकी कंपनी डूबी है। तो मेन कारण यही रहा है। आपको बताता हूँ, इसी वजह से इन्होंने 2007 में अपने कर्मचारियों, करीबन 2000 कर्मचारियों की छटनी भी की थी, पर बाद में इन्हें दोबारा नौकरी में रखा और 2012 के बाद ये कंपनी पिछड़ने लगी aviation सेक्टर में। इसके बाद इंडिगो आ गई, इंडिगो ने काफ़ी कुछ टेक ओवर कर लिया और इसी दौरान में यूएई की जो कंपनी है एहतियात, एहतियात ने एयरलाइंस ने इसके 24 परसेंट शेयर खरीद लिए, पर फिर भी इक्यावन परसेंट शेयर जो थे गोयल साहब के पास थे। और यही सब थोड़ा सा इस कंपनी में हुआ था। अब मैं आपको बताता हूँ कि अभी प्रॉब्लम्स क्या चल रही हैं। सबसे पहले तो ये जो कंपनी है, इस कंपनी में इसको बेचने के लिए, क्योंकि इनका जो फ्यूल चार्जेस के और ये जो जितने भी खर्चे थे वो खर्चे ये उठा नहीं पाई, तो कंपनी उठाने असमर्थ थी। इन्होंने bank से जो लोन ले रखा था करीबन बावन हज़ार करोड़ का, वो लोन भी ये रिपे नहीं कर पा रही थी, जिस वजह से बैंकों ने इनको आगे पैसा देने से मना कर दिया, जिसमें कि सबसे बड़ी लेंडर sbi है। आज के जो शेयर मार्केट में इसका असर है, इसके तीस परसेंट, इससे ज़्यादा बत्तीस परसेंट शेयर लुढ़कने की वजह से आपको देखा, अगर आप देखिएगा तो sbi का शेयर भी आज टूटा है। और sbi का शेयर और जो जितनी भी कंपनी थी जिसको बोलते हैं बैंकिंग सेक्टर की, उनके टूटने का रीज़न यही रहा है कि उनका पैसा इस कंपनी में रखा था और इस कंपनी के जो एयरलाइंस के टूटने की वजह से आपको मैं दिखाता हूँ कि किस तरीके से इस bank की वजह, इसकी वजह से शेयर sbi का टूटा। तो sbi में भी देख लीजिए, आज जो है तकरीबन चार परसेंट, जो एक one point one percent, one डेढ़ परसेंट का नुकसान, मतलब तकरीबन साढ़े चार रुपये, पाँच रुपये का नुकसान हुआ आज इस कंपनी को भी। और इसका टूटने का मेन रीज़न भी आपका jet airways ही रहा है। तो और भी इसमें कई न्यूज़ हैं। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी चीज़ कि इसके जितने भी करदाता हैं, वो जो सारे bank हैं जिसके साथ में ये रिक्वेस्ट कर रहा है कि नहीं आप हमारी सर्विस को चालू रखने में हमें मदद कीजिए, पैसा दीजिए, सबने इससे डिनाइल कर दिया। उन्होंने बोला नहीं हमारा पैसा ऑलरेडी फंसा हुआ है और अगर अब हम देते हैं तो ये बहुत ही मतलब गलत हो जाएगा। क्योंकि मैं बताता हूँ कि जितने भी bank के सीईओ वगैरह होते हैं तो उनके पास वो अगर रिटायर भी हो जाते हैं, अगर उनका डिसीजन गलत हो जाता है तो वो बाद में भी उनको वही इसके जवाबदार होते हैं कि आपने इतना सब होने के बाद भी क्यों इनको कर्ज दिया जब आप जानते थे कि ये कंपनी लगभग डूब रही है। जो पहले इनको पैसा दिया हुआ था वो तो लगभग डूब ही गया था। तो वो यही क्वेश्चन इनके साथ इनसे राइज होगा कि आपने ये सब जानने के बाद भी क्यों आपने और पैसा, आपको पता होगा मेहुल चौकसी केस में पी पीएनबी में भी पूछा जा रहा था कि आपको जब पता था कि ऑलरेडी इन ये जो कंपनी है ये घाटे में चल रही है तो क्यों आपने इसको पैसा दिया। तो ये देखिए एक दो सौ, एक सौ दस, तीन सौ दस रुपये पे ये शेयर टूट के हो गया है डाउन। तो यही जैसे आपको अवॉइड करना।